हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं himanshu kulyal एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल competitive study में। दोस्तों, हम पढ़ रहे थे केंद्र और राज्य के बीच के संबंधों के बारे में, ठीक है, CENTRAL STATE RELATIONS के बारे में। उसके अंतर्गत पिछली वीडियो में हमने बात की थी प्रशासनिक संबंधों के बारे में और उससे पहले हमने बात की थी विधायी संबंधों के बारे में। दोस्तों, जब हमने बात की विधायी संबंधों की, ठीक है, उसके अंतर्गत हमने संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, अलग-अलग सूची के अनुसार शक्तियों के बंटवारे के बारे में पढ़ा था और हमने बात की थी कि वह पार्ट इलेवेंथ में आर्टिकल 245 से 255 तक विधायी संबंध को दर्शाता है, ठीक है। उसके बाद हमने बात की थी प्रशासनिक संबंधों की, एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस की। दोस्तों, वो था आर्टिकल 256 से 263 तक, जो भी जो संविधान के भाग इलेवेंथ में उपस्थित है, ठीक है। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों फाइनेंशियल रिलेशंस की, वित्तीय संबंधों की। Article 268 to 293 in part 12 of the Constitution deal with central state financial relations. संविधान के भाग अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से दो सौ तिरानवे तक केंद्र राज्य वित्तीय संबंधों की चर्चा की गई है। Financial Commission article 280 recommends to the president of the distribution, distribution of net proceeds of taxes between the center and state. इसके अलावा इसी विषय पर कई अन्य उपबंध भी उपस्थित हैं, जिसमें आर्टिकल 280 इनके बीच कर का निर्धारण करता है। राज्य और कर के बीच में जो करों का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है वो आर्टिकल 280 से किया गया है, ठीक है दोस्तों। आर्टिकल 280 प्रावधान करता है कि कौन से मामले में राज्य सरकार टैक्स लेगी और कौन से मामले में केंद्र सरकार टैक्स लेगी। फाइनेंशियल रिलेशन के अंतर्गत अब पढ़ते हैं दोस्तों, जो इनके टैक्स का निर्धारण है वो कितने किस वे में किया गया है, ठीक है। Constitution divided the taxing power between the centre and state in following way. संविधान में केंद्र और राज्य के बीच जो निम्नलिखित तरीके आपके स्क्रीन पे हैं, इन तरीकों से उनके बीच शक्तियों का आवंटन किया गया है। आइए पढ़ते हैं। पहला पॉइंट क्या है? Parliament has an exclusive power to levy taxes enumerated in the union list. संसद के पास संघ सूची के बारे में कर निर्धारण करने का विशेष अधिकार है। दोस्तों, संघ सूची के अंतर्गत ऐसे पंद्रह मामले आते हैं जिसमें केंद्र सरकार क्या करती है, टैक्स का निर्धारण करती है, या कहो संसद जो है टैक्स का निर्धारण करती है, ठीक है। उसके बाद क्या है, state legislature has exclusive power to levy the taxes enumerated in the state list. Both the parliament and the state legislature can levy the taxes enumerated in the concurrent list. दोस्तों कॉन्करेंट लिस्ट की बात करें, ठीक है दोस्तों, उसके अंतर्गत संसद और राज्य विधानमंडल दोनों ही कर निर्धारण कर सकते हैं, ठीक है। समवर्ती सूची के अंतर्गत ऐसे तीन मामले हैं जिनमें संसद और राज्य दोनों ही कानून बना सकते हैं। लेकिन अगर राज्य विधानमंडल की बात करें तो राज्य विधानमंडल के पास राज्य सूची है जिनकी संख्या बीस है, उस पर वह कर निर्धारण कर सकते हैं, कर उन, उस पर कर निर्धारण करने का उन पर विशेष अधिकार है, ठीक है। राज्य सरकार के अंतर्गत ऐसे बीस मामले आते हैं जिनका कर निर्धारण अपने हिसाब से कर सकते हैं और उसमें केंद्र की उपस्थिति जरूरी नहीं है, ठीक है। और तीन मामले ऐसे हैं जो समवर्ती सूची के अंतर्गत हैं जहाँ पर संसद और राज्य दोनों ही कर निर्धारण कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। The residuary power of taxation, that is the power of impose the taxes not enumerated in any of the three listed, is vested in the parliament. Under the provision, the parliament has imposed gift tax, wealth tax and expenditure tax. कर निर्धारण की अवशेषी शक्ति संसद में निहित है। इस उपबंध के तहत संसद ने उपहार कर, समृद्धि कर और व्यय कर लगाए हैं, ठीक है दोस्तों। कर निर्धारण की पूरी शक्ति केंद्र को या संसद को ज़्यादा है, इसलिए उन्होंने अलग अलग कर लगाए हैं जिसमें उपहार कर, समृद्धि कर और व्यय कर है, ठीक है। संविधान कर की उगाही और संक्रमण की शक्ति में स्पष्ट अंतर करता है और इस प्रकार कर की उगाही और एकत्रित कर की प्राप्ति के उपयोग की शक्ति का निर्धारण भी करता है। जैसे उदाहरण के लिए आयकर की उगाही की और एकत्रण केंद्र द्वारा किया जाता है, ठीक है, परंतु इसकी प्राप्तियों को केंद्र और राज्य के मध्य बांटा जाता है। उदाहरण की बात करें तो दोस्तों, तो आयकर की जो उगाही होती है उसका जो एकत्रण है केंद्र द्वारा किया जाता है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट किसके अंतर्गत आता है, केंद्र के अंतर्गत आता है। आयकर की उगाही वो करता है, लेकिन जो इसका इसके द्वारा प्राप्त कर होता है वो केंद्र और राज्य के मध्य बांटा जाता है, ठीक है। इसके अतिरिक्त दोस्तों संविधान ने राज्यों की कर निर्धारण शक्ति पर कुछ पाबंदियां भी लगाई हैं। वो पाबंदियां कौन कौन सी है दोस्तों? पहली पाबंदी तो यह है, विधानमंडल व्यवसाय, व्यापार एवं रोजगार कर पर कर लगा सकता है, ठीक है। विधानमंडल व्यवसाय, व्यापार एवं रोजगार पर कर लगा सकता है, लेकिन एक व्यक्ति पर वह पच्चीस सौ रुपये प्रति वर्ष से अधिक कर नहीं लगा सकता, ठीक है।
उसके अतिरिक्त दोस्तों जो अन्य पाबंदियाँ हैं उसमें है राज्य विधानमंडल वस्तु की खरीद बिक्री जैसे समाचार पत्रों के अतिरिक्त उन पर कर लगा सकता है, लेकिन ऐसी स्थितियों पर चार पाबंदियाँ हैं। कौन कौन सी पाबंदियाँ हैं? राज्य के बाहर किसी वस्तु की खरीद बिक्री पर कर नहीं लगाया जा सकता। आयात या निर्यात के दौरान खरीद बिक्री पर कर नहीं लगाया जा सकता। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं वाणिज्य के दौरान किसी खरीद बिक्री पर कर नहीं लगाया जा सकता। संसद द्वारा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं वाणिज्य के तहत महत्वपूर्ण घोषित मसलों पर क्रय विक्रय के आधार पर प्रतिबंध राज्य नहीं लगा सकता है। उसके अलावा दोस्तों है, राज्य विधानमंडल बिजली की बिक्री व इसके उपयोग पर कर लगा सकता है, लेकिन ऐसी बिजली की बिक्री या उपयोग पर कर नहीं लगा सकता जो केंद्र द्वारा उपयोग की जाने वाली या केंद्र द्वारा बेची जाने वाली हो। ठीक है, railway की रखरखाव में अगर बिजली का उपयोग किया जा रहा है तो वहाँ पर भी राज्य टैक्स नहीं लगा सकता। ठीक है दोस्तों, उसके अंतर्गत अभी और जो पाबंदी है उसमें कहाँ पे है, राज्य विधानमंडल किसी अंतर राज्य नदी या नदी धारा के विनियम या विकास हेतु संसद द्वारा स्थापित किसी प्राधिकरण को किसी पानी या बिजली एकत्रीकरण, उत्पादन, खपत, वितरण या बिक्री पर कर निर्धारण कर सकती है, लेकिन ऐसे किसी कानून का प्रभावी बनाने में, ऐसे किसी कानून को प्रभावी बनाने से पूर्व राष्ट्रपति की सिफारिश उसको लेनी होगी। ठीक है, जब राष्ट्रपति सहमति वहाँ पर दे देंगे तो क्या होगा, तभी वो कर लगा सकते हैं नदी और, ठीक है, किसी अंतर्राज्य नदी और नदी धारा के विनियम हेतु। ठीक है, Parliament can provided for grant in aid to states by the centre, such sum are charge on the consolidated fund of India, article 275 कहता है ऐसा। दोस्तों संसद संसद में केंद्र द्वारा राज्य को कुछ अनुदान दिया जाता है, ठीक है, इसकी चर्चा आर्टिकल 275 में की गई है। The union can make public purpose grant to state any states and to any institution within the state. ठीक है, क्या कर सकते हैं वो, अनुदान दे सकते हैं स्टेट को या किसी इंस्टीट्यूशन को, ठीक है, जो उस स्टेट में है। आर्टिकल 282 के अंतर्गत ये कहा गया है। आइए दोस्तों विस्तार से बात करते हैं जो अनुदान स्टेट्स को दिए जाते हैं। Grants in aid to the states. Beside sharing of taxes between the centre and the states, the constitution provides for grant in aid to the state from the centre resources. There are two type of grant in aid. पहला कौन सा होता है स्टेचुरी ग्रांट्स एंड दूसरा होता है दोस्तों डिस्क्रिशनरी ग्रांट्स। ठीक है, केंद्र और राज्य के बीच करों की हिस्सेदारी के संविधान में व्यवस्था की गई है। ठीक है, कि राज्य को केंद्र से सहायता अनुदान अनुदान प्राप्त हो, केंद्र राज्य की सहायता करे अनुदान द्वारा। ये किस प्रकार के, कि, कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं।
पहला है विधिक अनुदान और दूसरा है विवेकाधीन अनुदान। विवेक अनुदान स्टेचुरी ग्रांट्स और सेकंड है विवेकाधीन ग्रांट डिस्क्रिशनरी ग्रांट्स। आइए बात करते हैं विवेक विधिक अनुदान के बारे में, स्टेचुरी ग्रांट के बारे में, ठीक है। Article 275 empowers the parliament to make grants to the states which are in need of financial assistance and not to every state. These sum are charged on the Consolidated Fund of India every year. होता क्या है दोस्तों, अनुच्छेद 275 संसद को इस बात का अधिकार प्रदान करता है कि वह राज्य को आवश्यकता पड़ने पर अनुदान उपलब्ध कराए, यद्यपि प्रत्येक राज्य के लिए ऐसा करना आवश्यक नहीं है। इसके अलावा अलग अलग राज्यों के लिए सहायता राशि भी भिन्न भिन्न निर्धारित की जा सकती है। यह राशि प्रत्येक वर्ग भारत की सिंचित निधि पर भारित होती है। क्या कर सकता है दोस्तों केंद्र? केंद्र क्या करता है, राज्य को अनुदान दे सकता है उसकी आवश्यकता के अनुसार, ठीक है। प्रत्येक राज्य के लिए ऐसा करना आवश्यक नहीं है, लेकिन वो जहाँ सोचेगा जिस राज्य के लिए उसको जो थोड़ा राज्य पीछे पिछड़ रहा है या राज्य को किसी चीज़ की ज़रूरत है, आपदा से ग्रसित हो रहा है, तो वहाँ पे अनुदान दे सकता है, ठीक है। जैसे उत्तराखंड में एक बार आपदा आई थी, ठीक है, बद्रीनाथ केदारनाथ में भयंकर आपदा आई थी, तो उस टाइम पे क्या हुआ था, केंद्र ने यहाँ पे विशेष अनुदान दिया था, ठीक है। ये आर्टिकल 275 इसका वर्णन विवरण करता है कि क्या कर सकता है वहाँ पे, इस केस में क्या कर सकता है केंद्र, विविध अनुदान दे सकता है, ठीक है। Apart from this general provision, the Constitution also provides the specific or specific grants for promoting the welfare of the scheduled tribes in a state or for raising the level of administration of the scheduled areas in a state including the state of Assam. इस समान प्रावधान के अतिरिक्त संविधान राज्यों में जनजातियों के उत्थान एवं कल्याण तथा अनुसूचित जनजाति बाहुल्य राज्यों में प्रशासनिक विकास के लिए भी राज्यों की विशेष सहायता प्रदान करने की संसद शक्ति संसद को देता है। ऐसे राज्यों में असम भी सम्मिलित है। दोस्तों, जनजातियों के उत्थान एवं कल्याण के लिए अनुसूचित जनजाति बाहुल्य राज्यों में प्रशासनिक विकास के लिए यहाँ पर केंद्र क्या करेगा या मानव संसद क्या करेगा, विशेष शक्ति उसको है कि वो राज्य के लिए कुछ अनुदान वहाँ पे दे, ठीक है, राज्य के लिए कुछ अनुदान करे। ये भी किसके अंतर्गत आता है दोस्तों, आर्टिकल 275 के अंतर्गत आता है, जिसे विधिक अनुदान भी कहते हैं। इसमें असम के लिए यह प्रावधान अभी भी उपलब्ध है, ठीक है।
अनुच्छेद 275 के अंतर्गत वर्णित यह अनुदान सामान्य एवं विशेष वित्त आयोग की अनुशंसा पर दी जाती है। The statutory grant under 275 both general and specific are given to the states on the recommendation of the Finance Commission. जब वित्तीय आयोग यहाँ पर मोहर लगाएगा उसके बाद ही क्या होगा, यह अनुदान दिया जाता है। ठीक है, वित्तीय आयोग की मंशा पर यही जो अनुदान है वो दिया जाता है। ठीक है, जहाँ पर वित्तीय आयोग को यहाँ पर लगेगा कि ऐसा करना चाहिए तो तभी ये अनुदान मिल पाएगा। दोस्तों दूसरा होता है डिस्क्रिशनरी ग्रांट्स, जिसकी चर्चा की गई है आर्टिकल 282 में। Article 282 empowered both the center and the states to make any grants for any public purpose, even if it is not within their respective legislative competence. Under this provision, the center makes grant to the states. इसके अंतर्गत क्या होगा दोस्तों, अनुच्छेद 282 संघ एवं राज्य दोनों को इस बात का अधिकार देता है कि किसी लोक प्रयोजन के लिए वो अनुदान आवंटित कर सके। इस प्रावधान के अंतर्गत केंद्र राज्य को अनुदान प्रदान कर सकते हैं। दोस्तों इन अनुदानों को विवेकाधीन अनुदान के नाम से जाना जाता है। इसका कारण यह है कि इसके लिए केंद्र बाध्य नहीं है तथा वह पूर्णतः उसके स्वविवेक पर निर्भर करता है। इस अनुदानों के दो उद्देश्य होते हैं, योजनागत लक्ष्य की प्राप्ति के निमित्त राज्य को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराना तथा राष्ट्रीय योजना के लिए उस राज्य को प्रभावित करना। ठीक है, उल्लेखनीय है कि विवेकाधीन अनुदान केंद्र द्वारा राज्य को प्राप्त होने वाली सहायता का एक बड़ा हिस्सा होते हैं, विशेषतः विधिक अनुदान की तुलना में। दोस्तों होता क्या है, जो ये अनुदान है इस अनुदान को देने के लिए केंद्र विवश नहीं होता। ठीक है, वो चाहे तो दे भी सकता है, वो नहीं भी दे सकता है, इसीलिए देना तो उसे राज्य को है, लेकिन वो अपने वेग वेग के अनुसार उसे देगा कि हमें ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ठीक है, लेकिन विधिक अनुदान में ऐसा नहीं था। विधिक अनुदान में क्या था दोस्तों, विधिक अनुदान में यह था कि अगर राज्य को अनुदान की आवश्यकता पड़ रही है तो वहाँ पर केंद्र को वो उपलब्ध कराना होगा। इसके लिए हालाँकि वित्त आयोग की अनुशंसा जरूरी है, ठीक है, उसकी मंशा जरूरी है, लेकिन विवेकाधीन में तो केंद्र क्या कर सकता है, विवेकाधीन होता है, अपने विवेक के अनुसार क्या कर सकता है, वो अपने विवेक के अनुसार देगा जो अनुदान देना है। चाहे तो किसी स्टेट को दे सकता है, चाहे तो किसी स्टेट को नहीं दे सकता। बात करते हैं अदर ग्रांट्स के दोस्तों। The constitution also provides for a third type of grants in aid but for a temporary periods. संविधान एक अन्य तरह के अनुदान की भी व्यवस्था करता है, किंतु यह अल्प अवधि के लिए होता है। इस प्रकार जूट एवं जूट उत्पादों जो जहाँ कहाँ पर होते हैं, असम, बिहार, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल के लिए निर्यात शुल्क की जगह अनुदान का प्रावधान किया गया है। ठीक है, यह अनुदान संविधान प्रारंभ होने से 10 वर्ष की अवधि के लिए किए गए थे। यह अनुदान भारत की संचित निधि पर भारत भारित थे तथा वित्त आयोग की अनुशंसा पर राज्य को उपलब्ध कराए गए थे। ठीक है, Thus provision was made for grant in lieu of export duties on jute and jute products to the states of Assam, Bihar, Odisha and West Bengal. These grants were to be given for a period of 10 years from the commandment of the Constitution. These sums were charged on the Consolidated Fund of India. क्या होता है? विशेष तरह के अनुदान होते हैं जिसके मेनली किसके लिए दिए गए दिए गए थे? जूट एंड जूट उत्पादों के लिए। कौन कौन से राज्य में? असम, बिहार, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल में। ठीक है, ये कुछ ही वर्ष के लिए होते हैं, अल्प आयु के लिए होते हैं, जैसे दस वर्ष के लिए होते हैं। ठीक है, टेन वर्ष पीरियड के लिए होते हैं अनुदान। इसको कहाँ से कहाँ पे इसका जो भार पड़ता है दोस्तों, ये भारत की संचित निधि पे इसका भार पड़ता है। वित्त आयोग इसको मोहर लगाएगा और राज्य को उपलब्ध कराएगा। ठीक है, वित्त आयोग की मंशा के अनुसार ही यहाँ पर राज्य को उपलब्ध ये कराया जाता है। ठीक है, बात करते हैं दोस्तों borrowing by the centre and the states, केंद्र एवं राज्य द्वारा जो ऋण लिया जाता है। संविधान केंद्र एवं राज्य के कर्ज लेने की शक्ति पर निम्नलिखित प्रावधान तय करता है जो आपके स्क्रीन पर है। ठीक है, पहला क्या है दोस्तों, the centre can grant loans to states and also give guarantee in respect to loan raised by them. And second will be the central government can borrow either within India or outside upon the secretary of the Consolidated Fund of India or can give guarantees but both within the limit fixed give the parliament. केंद्र सरकार या तो भारत में या इससे बाहर से भारत की संचित निधि की प्रतिभूति या गारंटी देकर ऋण ले सकती है, लेकिन दोनों ही मामलों में सीमा निर्धारण संसद द्वारा किया जाएगा। संसद द्वारा इस संबंध में कोई कानून नहीं बनाया गया है। क्या करेगा केंद्र सरकार दोस्तों, भारत में या इससे बाहर कहीं से भी ऋण ले सकती है गारंटी देकर। ठीक है, लेकिन इसके लिए क्या होगा, दोनों ही मामलों में सीमा निर्धारण संसद द्वारा किया जाएगा, ना कि राज्य द्वारा। संसद द्वारा इस संबंध में कोई कानून नहीं बनाया गया है। ठीक है, इसके लिए कोई कानून नहीं है स्पेशली, लेकिन क्या होगा, वो ऋण ले सकता है। ठीक है, अपनी संचित निधि को वहाँ पर गारंटी देकर, संचित संचित निधि की प्रतिभूति या उसको गारंटी देकर वहाँ पे ले सकता है। Similarly, a state government can borrow within India and not abroad upon the secretary for, uh, of the consolidated fund of the state or, or can give guarantees but both within the limit fixed by the legislature of the states. इसी तरह एक राज्य सरकार में भारत में, ठीक है, एक राज्य सरकार भारत में राज्य को संचित निधि की प्रतिभूति या गारंटी देकर ऋण दे सकता है, लेकिन सीमा निर्धारण राज्य विधानमंडल द्वारा किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर राज्य के मामले में क्या होता है, राज्य केवल भारत के अंदर से ही ऋण ले सकता है, ना कि बाहर से, ठीक है। इस मामले में क्या होगा, राज्य विधानमंडल द्वारा यह तय किया जाएगा कि हमने लोन लेना है कि नहीं लेना है, ठीक है। इस तरह का लोन केवल भारत के अंतर से ही, भारत के अंतर्गत से ही वो ले सकता है, जबकि केंद्र के मामले में भारत या भारत बाहर से भी दूसरे देशों से भी ये ऋण ले सकता है, लेकिन राज्य के मामले में केवल भारत से ही वो ऋण लेगा, ठीक है। The central government can make loans to any state or give guarantees in respect to loan raised by any state. Any sums required for the purpose of making such loans are to be charged on the Consolidated Fund of India. केंद्र सरकार किसी राज्य सरकार को ऋण दे सकती है या किसी राज्य द्वारा लेने पर गारंटी दे सकती है। ऋण के ऐसे प्रयोजन हेतु आवश्यक धनराशि भारत की संचित निधि पर भारित होगी, ठीक है। केंद्र सरकार कह सकती है राज्य सरकार को ऋण दे सकती है, लेकिन इसका भार कहाँ पे आएगा, जो इनकी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है, ठीक है, संचित निधि है जो भारत की, ऐसे प्रयोजन के लिए कहाँ पे किसकी जिम्मेदारी होगी इसकी, कहाँ पर इसका भार पड़ेगा, कहाँ पर पड़ेगा, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में, या बोल सकते हैं संचित निधि पे, ठीक है। अगला है दोस्तों, state can not raise any loan without the consent of the centre if there is still outstanding any part of loan made to the state by the centre or in respect to within which a guarantee has been given by the centre. राज्य केंद्र की अनुमति के बिना ऋण नहीं दे ले सकता, कहीं से भी वो बिना केंद्र की अनुमति के ऋण नहीं ले सकता है, ठीक है। यदि केंद्र द्वारा दिए गए ऋण का कोई भाग बकाया हो या जिसके संबंध में केंद्र ने गारंटी दी हो, किस केस में दोस्तों, अगर केंद्र द्वारा लिए गए कुछ ऋण का कुछ भाग अगर बकाया हो, पहले उसने ऋण लिया हो राज्य ने, या उसके संबंध में केंद्र ने कोई गारंटी दी हो, जहाँ से उसने वो ऋण लिया है उसके बारे में केंद्र ने कभी गारंटी दी हो, ऐसे कंडीशन में, या पहले उसने कहीं से ऋण लिया हो, ठीक है, इस, इस कंडीशन में राज्य बिना केंद्र की अनुमति के ऋण नहीं ले सकता है, ठीक है। Parliament can impose restrictions on interstate trade and commerce in the public interest, Article 302, and the accounts of the states shall be kept in such form are prescribed by the President on the advice of the Comptroller and Auditor General of India. क्या होगा दोस्तों, अन्य संघीय संविधान के समान भारतीय संविधान में भी पारस्परिक कराधान में नियुक्ति के नियम हैं। उन नियमों की व्याख्या आर्टिकल 302 में की गई है। The accounts of the state shall be kept in such form of prescribed by the President and, uh, on the advice of the Controller and Auditor General of India. ठीक है, इनका कब छूट दे सकते हैं, या तो प्रेसिडेंट वहाँ पे एडवाइस दे या ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया दे, ये आर्टिकल 150 कहता है। ठीक है, बात करते हैं दोस्तों कहाँ कहाँ पे छूट दी, दी जा सकती है, लेकिन छूट कौन दे सकता है? राष्ट्रपति या ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया वहाँ पे क्या करें, अपना हस्तक्षेप करें। ठीक है, पहला दोस्तों exemption of central property from the state taxation, केंद्र की परिस्थितियों को राज्य के कर से छूट। The property of centres is exempted from all taxes imposed by a state or any authority within a state like municipalities, district boards, panchayat and so on. But the parliament is empowered to remove this ban. The word property included lands, building, chattels, shares, debts, everything that has a money value and every kind of property, movable or immovable and tangible and intangible. Further, the property may be used for sovereign like armed forces or commercial forces. केंद्र की सभी प्रस्तुति को राज्य या उसके विभिन्न निकायों यथा नगरपालिकाएं, जिला बोर्ड, पंचायतों एक्सेट्रा को सभी प्रकार के करों से छूट प्राप्त होती है। यद्यपि संसद को यह अधिकार है कि वह इस प्रतिबंध को समाप्त कर सकती है। संपत्ति शब्द से अभिप्राय है भूमि, भवन, चल संपत्ति, शेयर, जमा इत्यादि उन सभी चीज़ों से है जिसका कोई मूल्य होता है। ठीक है, कि संपत्ति से अधिकार क्या है दोस्तों, जिसका कोई यहाँ पर मूल्य होगा, ऐसी सभी चीज़ें। संपत्ति में चल एवं अचल दोनों प्रकार की संपत्तियाँ सम्मिलित हैं। संपत्ति का उपयोग संप्रभु जैसे सशस्त्र सेनाएं या वाणिज्यिक प्रयोजन के लिए किया जाता है। इन सभी कंडीशन में क्या हो सकता है, यहाँ पे विशेष छूट दी जा सकती है, वो केंद्र के हाथ में है कि वो विशेष छूट दे या ना दे। ठीक है, the corporation और the companies created by the central government are not immune for state taxation और local taxation. The reason is that a corporation और a company is a separate legal entity. केंद्र सरकार द्वारा निर्मित निगमों या कंपनियों को राज्य कराधान या स्थानीय कराधान से मुक्ति प्राप्त नहीं है। इसका कारण यह है कि निगम या कंपनी एक पृथक विधिक अस्तित्व है। ठीक है दोस्तों, अगला है जो दोस्तों इसमें एक्सपेंशन ऑफ स्टेट प्रॉपर्टी और इनकम फ्रॉम सेंट्रल टैक्सेशन, राज्य की परिस्थितियों और आय को केंद्रीय कर से छूट। ठीक है, the property and income of a state exempted from the central taxation, such income may be derived from sovereign functions or commercial function, but the center can tax the commercial operation of a state in parliament so provides. Provides. However, the parliament can declare any particular grade or business as incidental to the ordinary functions of the government and it would that not be taxable. राज्य की परिस्थितियां एवं आय को भी केंद्रीय कर से छूट प्राप्त होती है। ठीक है, यह आय संप्रभु कार्यों वाणिज्यिक कार्यों से हो सकती है, किंतु यदि संसद अनुमति दे तो केंद्र वाणिज्य आय पर कर लगा सकता है।
यद्यपि केंद्र चाहे तो वह किसी कार्य या व्यवसाय विशेष को इस कर से छूट भी दे सकता है। ठीक है, टोटली डिपेंडेंट किसके ऊपर है दोस्तों? केंद्र के ऊपर है। केंद्र चाहे तो वहाँ पर वाणिज्यिक आय पर कर लगा सकता है, चाहे तो नहीं लगा सकता है। ठीक है, वो चाहे तो किसी कार्य विशेष के लिए वहाँ पर छूट दे सकता है, चाहे तो नहीं दे सकता है। ठीक है, notably the property and income of local authorities situated within a state are not exempted from the central taxation. Similarly, the property or income or corporation and companies owned by a state can be taxed by center. उल्लेखनीय है कि राज्य में स्थित स्थानीय संस्थानें केंद्रीय कर से मुक्त नहीं होती हैं। इसी तरह निगमों एवं राज्य की स्वामित्व वाली कंपनियों की परिस्थितियां एवं आय पर केंद्र कर लगा सकता है। लास्ट इसमें दोस्तों, the Supreme Court is an advisory opinion 1963 held that the immunity granted to a state in respect of central taxation does not extend to the duties of custom or duties of excise. In other words, the center can impose customs duty on goods imported and exported by a state or an excise duty on the goods produced or manufactured by a state. ठीक है, सन उन्नीस में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने एक सलाहकारी निर्णय में यह सलाह दी थी कि केंद्र द्वारा राज्य को दी जाने वाली छूट ऐसी होनी चाहिए जिसमें सीमा और उत्पाद शुल्क पर कोई भी प्रभाव ना पड़े। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो केंद्र राज्य द्वारा आयातित या निर्यातित वस्तु पर कर लगा सकती है या वह राज्य में उत्पादित या विनिर्मित सामान पर उत्पाद शुल्क लगा सकती है। दोस्तों, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर आज आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मेरे यूट्यूब चैनल competitive study को सब्सक्राइब करें। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।